नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग त्रिकोणमिति का परिचय पर आधारित जो भी हमारे कॉन्सेप्ट्स हैं उनको एक बार दोहरा लें। और सबसे पहले हम ये समझते हैं कि त्रिकोणमिति का अर्थ क्या है। तो त्रिकोणमिति जो कि अंग्रेजी शब्द ट्रिग्नोमेट्री से लिया गया है, ट्रिग्नोमेट्री, वो मिला है बनकर तीन शब्दों से और जिसका आशय है ट्राई, गॉन और मेट्री से। तो ट्राई जिसका अर्थ होता है तीन, गॉन जिसका अर्थ होता है भुजा और मेट्रॉन जिसका अर्थ है माप। तो यदि हम ये क्या कह सकते हैं यहाँ से कि त्रिकोणमिति एक त्रिभुज की भुजाओं और कोणों के बीच के संबंधों का अध्ययन करने की गणित की एक शाखा है। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे हम जो अध्याय करेंगे वो सिर्फ और सिर्फ एक समकोण त्रिभुज पर ही करेंगे और वहां पे हमारे पास जो भुजाएं होंगी उनके अनुपात हम वहां पे मौजूद न्यून कोणों के सापेक्ष में अध्ययन करेंगे। तो इसको हम एक तरीके से ये कह सकते हैं कि त्रिकोणमिति गणित की वो शाखा है जहां पे हम एक समकोण त्रिभुज की भुजाओं के अनुपातों को वहां पे बनने वाले न्यून कोणों के सापेक्ष में अध्ययन करेंगे। अब आइए हम ये देखते हैं कि हमारे पास जो न्यून कोण हैं उनके संदर्भ में, उनके साथ में हमारे पास जो समकोण की भुजाएं हैं उसके लिए क्या अनुपात बनते हैं। तो यहाँ पे हम पहले एक समकोण बना लेते हैं।
तो एक समकोण कुछ इस प्रकार का होगा और इस समकोण का, इस समकोण त्रिभुज का जो समकोण है वो ये है। और यहाँ पे जो ये बाकी दोनों ही कोण हैं ये कैसे होंगे? नयून कोण होंगे, क्योंकि इन दोनों का जो योगफल है वो नब्बे होना चाहिए। तो ये बिल्कुल सरल बात है समझने के लिए कि अलग-अलग तो ये दोनों ही कोण जो है वो नयून कोण होंगे। और यहाँ पे हमें मालूम है कि जो भी हमारे पास ये एक समकोण त्रिभुज बन रहा है, इसकी तीनों जो भुजाएँ हैं उनके अलग-अलग नाम होते हैं। तो जो सबसे लंबी भुजा है उसे तो हम कर्ण ही कहते हैं, परंतु जो बाकी हमारे पास भुजाएँ हैं उसको हम कोण के संदर्भ में परिभाषित करते हैं। तो अगर आप इस समकोण त्रिभुज को यहाँ से देखें तो इस कोण से जो ये वाली भुजा है वो कैसी आ रही है? सम्मुख भुजा आ रही है और इसलिए हम इसको लंब कहते हैं। तो लंब कौन सी भुजा होगी? जो कि हमारी दिए गए कोण के सम्मुख है। और इसके बाद जो तीसरी भुजा है उसको हम कहेंगे आधार। और इस क्यों इसको आधार कह रहे हैं? क्योंकि जिस कोण से हम इस समकोण त्रिभुज को देख रहे हैं उस कोण का आधार है ये भुजा। तो अभी हमें ये समझ में आ गया कि एक समकोण त्रिभुज की तीनों भुजाओं के जो विशेष नाम है वो क्या हैं और ऐसे क्यों हैं। अब चलिए आइए ये समझते हैं कि हमारे पास जो त्रिकोणमिति के सबसे जरूरी तीन अनुपात हैं वो क्या-क्या हैं। तो सबसे पहला और सबसे जरूरी अनुपात है साइन, दूसरा और काफी जरूरी अनुपात है कोसाइन, और तीसरा और इन दोनों का जो अनुपात है वो आता है टेंजेंट। और सरल भाषा में या ज्यादा सवाल जब हम करते हैं तो हम साइन को सिर्फ एस I N लिख के परिभाषित करते हैं, कोसाइन को कॉस और टैन को सिर्फ टी ए एन। और यहाँ पे ये जो अनुपात हैं, त्रिकोणमिति के अनुपात हैं, ये किसके बराबर होते हैं? कुछ भुजाओं के अनुपात के बराबर, और ये परिभाषित होते हैं किसी एक कोण के संदर्भ में। तो अगर हम इस वाले समकोण त्रिभुज को देख लें और अब मैं इस वाले कोण को थीटा वन न कह के सिर्फ थीटा कह लूं तो साइन थीटा हो जाएगा क्या? लंब और कर्ण का अनुपात। तो लंब और कर्ण के अनुपात को हम क्या कहते हैं? साइन।
अगर आप आधार और, अगर आप आधार और कर्ण का जो अनुपात है वो ले लें तो आप उसे कहेंगे कॉस। और अगर आप लंब और आधार का जो अनुपात है उसे ले लें तो आप कहेंगे टैन। तो तीन अनुपात हमारे पास क्या आ गए? साइन, कॉस और टैन। और इनको हम किसके लिए परिभाषित करते हैं? एक कोण के लिए। तो बेहतर होगा ये लिखना कि कॉस थीटा। इसी तरह से यहाँ पे हम क्या लिखें? टैन थीटा। और ये जो थीटा है वो हमने यहाँ पे दर्शा दिया। तो चलिए आइए अब लंब लिख लेते हैं कि इस थीटा के लिए क्या होगा। तो जैसा कि मैंने बताया, लंब जो है वो वो भुजा जो कि आपके पास जो कोण है उसके सम्मुख है। तो यहाँ पे अगर मैं कह दूं कि इस समकोण त्रिभुज के जो नाम है वो ए बी सी है, तो लंब हो गया थीटा के लिए ए बी, और कर्ण तो इस त्रिभुज का जो है वो एक ही रहेगा ए सी। तो हमारे पास साइन थीटा हो गया ए बी बाई ए सी। अगर हम इसी तरीके से कॉस थीटा देखें तो आधार है बी सी और कर्ण है ए सी। और अगर हम टैन थीटा देखें यहाँ पे तो लंब है ए बी और आधार है बी सी। अब एक प्रश्न ये आता है कि हमेशा हम कैसे ध्यान रखेंगे कि साइन अगर हम किसी कोण के लिए ले रहे हैं तो कौन से दो भुजाओं का हम अनुपात लें, या कोसाइन में कौन सी दो भुजाओं का अनुपात लें, या टेंजेंट में कौन सी दो अनुपात भुजाओं का अनुपात लें। तो उसके लिए यहाँ पे एक आपके पास सरल सी ट्रिक है, और वो है कि आप याद रख लें लाल बटा कक्का। तो ये है तो अंग्रेजी में, मगर इसका अर्थ जो है वो एल जो है वो लंब के लिए है, ए जो है वो आधार के लिए है, और मानी हुई बात है कि के जो है वो कर्ण के लिए है। और आपको ये क्या क्या दे देगा, तो सबसे पहला आपको देगा साइन, दूसरा आपको देगा कॉस और तीसरा आपको दे देगा टैन। तो अगर आप साइन किसी कोण का निकालें तो लंब बटे कर्ण, ठीक है ना। अगर आप कोस किसी कोण का निकालें तो आधार बटे कर्ण, तो ये भी ठीक बैठ रहा है। और अगर आप टैन किसी कोण का निकालें तो लंब बटे आधार, वो भी सही बैठ रहा है। तो इस तरह से आप इसको याद करके ये जो तीनों सबसे विशेष त्रिकोणमिति के अनुपात हैं उनके बारे में याद कर सकते हैं। और हमारे पास दिए गए तीनों जो त्रिकोणमिति के अनुपात हैं उसके व्युत्क्रम भी होते हैं जो भी त्रिकोणमिति में परिभाषित हैं। और साइन का जो व्युत्क्रम होता है, तो साइन का जो व्युत्क्रम होता है वो है कॉसेक। तो एक और हमने यहाँ पे त्रिकोणमिति अनुपात देखा, वो क्या है? कॉसेक, और वो साइन का व्युत्क्रम होता है। इसी तरह से जो कोसाइन का या कॉस का व्युत्क्रम होता है वो है सेक, और जो हमारे पास टैन का व्युत्क्रम होता है वो है कॉट। तो छह हमारे पास त्रिकोणमिति का अनुपात हैं, sine, cos, tan, cosec, sec और कॉट। साइन, कॉस और टैन ज़्यादा ज़रूरी हैं क्योंकि एक बार ये आपको मिल गए तो आप इनके व्युत्क्रम करके कॉसेक, सेक और कॉट तो निकाल ही लेंगे। यहाँ पे मैं एक बार आपको और बता दूँ कि अगर आपके पास साइन और कॉस मौजूद है तो आप उन दोनों का अगर अनुपात ले लेंगे तो आपको टैन मिल जाएगा, क्योंकि लंब बटे आधार है यहाँ पे, तो लंब बटे कर्ण और बटे आधार बटे कर्ण करेंगे तो कर्ण और कर्ण हट जाएगा, लंब बटे आधार बचेगा, जो कि आपके पास टैन आ जाएगा किसी भी दिए गए कोण। अब बात यह आती है कि त्रिकोणमिति का इतना सब हम पढ़ रहे हैं अनुपातों के बारे में, इसकी इतनी क्या विशेषता है? तो मैं आपको बता दूँ कि अगर आप एक समकोण त्रिभुज की बात कर रहे हैं और आपको यहाँ पे कोई भी एक न्यून कोण और कोई भी एक भुजा पता चल जाए, मतलब आप अगर इस समकोण त्रिभुज में देखें तो यहाँ पे छह चीजें हैं, तीन आपके पास कोण है और तीन भुजाओं की लंबाई है। मगर मैं आपसे कह रही हूँ कि सिर्फ आपको एक कोण पता चल जाए और आपको अगर एक न्यून, ये एक न्यून कोण पता चल जाए, मैं आपसे यहाँ पे ये कह रही हूँ कि अगर आपको सिर्फ एक न्यून कोण यहाँ पे पता चल जाए और किसी भी एक भुजा का मान पता चल जाए तो आप बाकी सारी भुजाओं का मान और बाकी सारे कोण भी निकाल लेंगे। और यहाँ पे ये कैसे होगा, तो चलिए आइए देखते हैं। मान लीजिए कि आपको एक न्यून कोण दे दिया गया तीस, तो आप कैसे निकाल सकते हैं? थीटा टू जो है वो हम कैसे निकाल लेंगे कि तीनों कोणों का जो योगफल है वो 180 है, 90 तो एक समकोण था ही, साथ में हमें 30 मिल गया, तो हमारे पास जो दूसरा न्यून कोण है वो कितना आ जाएगा, 60 डिग्री। और अब बात आती है कि आप यहाँ पे भुजाओं का मान कैसे निकालेंगे, तो भुजाओं का मान भी हम निकाल सकते हैं कैसे, अब इन त्रिकोणमिति अनुपातों का इस्तेमाल करके। तो अगर आपके पास मान लीजिए आप tan ले लें इस थीटा का, तो वो हो जाएगा लंब बटे आधार यानी ए बी बटे बी सी। और जैसा मैंने बताया कि अगर एक भुजा का मान, मान लीजिए ए बी का मान आपको दिया गया है तीन, तो आप यहाँ पे tan तीस जो कि कितना हो जाएगा एक बटे रूट तीन, उसका मान रख के और ए बी का मान रख के देखिए बी सी निकाल सकते हैं, और बी सी आपको यहाँ पे मिल जाएगा कितना, तीन रूट तीन। और जब आपको ए बी और बी सी का मान मिल गया तो आप पाइथागोरस यूज करके कर्ण भी निकाल सकते हैं, और आप चाहें तो कोई और अनुपात जिसमें कर्ण आ रहा हो उसका प्रयोग करके कर्ण भी निकाल लें।
और मैं आपको एक और खास बात बताऊँ कि यहाँ पे तो हमने देखा एक न्यून कोण और एक भुजा दी गई हो। अगर आपको दो भुजाएँ दे दी जाएँ तो भी आप ये काम कर लेंगे। तो अगर आपको कोई एक ऐसा प्रश्न दे दिया गया जो उसमें आपके पास एक समकोण त्रिभुज है और वहाँ पे आपको कोई भी कोण नहीं पता, न्यून कोण नहीं पता, परंतु आपको दो भुजाओं का मान पता है, तो आप तीसरी भुजा और दोनों कोण भी निकाल सकते हैं त्रिकोणमिति के जो अनुपात हैं उनका प्रयोग करके। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास जो न्यून कोण है 30 डिग्री, 45 डिग्री और 60 डिग्री, ये बहुत ही जरूरी हैं और ये विशेष कोण कहलाते हैं। और आइए एक बार हम याद कर लें कि अगर हम साइन 30 लेते थे या साइन 45 लेते थे या हमारे पास साइन 60 था तो उसका क्या मान आता था। तो साइन 30 का मान था हाफ, साइन 45 का मान था एक बटे रूट टू और साइन 60 का मान था रूट थ्री बटे दो। और अगर आप इसका दशमलव प्रसार लिखेंगे तो ये है देखिए पॉइंट फाइव, ये है दो रूट टू बटे दो और रूट टू होता है वन पॉइंट फोर वन फोर और उसका आप आधा कर देंगे तो लगभग शून्य दशमलव सात जीरो सात बचेगा। और यहाँ पे रूट तीन का मान होता है एक दशमलव सात तीन तो और उसका आधा करेंगे तो जीरो दशमलव आठ पाँच और एक छः, इस तरीके से आपको मिलेगा। तो आप देख सकते हैं कि 30 से 45 में कोण बढ़ रहा था, 45 से 60 में कोण बढ़ रहा था और उसके अनुसार ही आपकी जो साइन है उसकी भी जो मान है वो बढ़ता गया। तो इसीलिए हमारे पास जो साइन कर्व आता है वो कुछ इस तरह का दिखता है। तो साइन कर्व हमें कुछ इस प्रकार का मिला और अगर हम इसको थोड़ा सा बड़ा करके देखना चाहें तो मैं आपको दिखा दूं कि ये जो साइन कर्व है वो देखिए जैसे जैसे आपके कोण का मान बढ़ रहा था वैसे वैसे साइन भी बढ़ता गया। और हम कहाँ तक की बात कर रहे हैं, सिर्फ हमारे पास शून्य से लेकर के अगर नब्बे तक की बात करें तो इसके बीच में ही आपको मिल जाएंगे तीस, पैंतालीस और साठ। और आप देख सकते हैं कि इनका भी मान जो है वो बढ़ रहा है। और अगर मैं आपको इसी एक ग्राफ में ये बताना चाहूँ कि कॉस की जो मान है वो कैसे बदलते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि कॉस का अगर आप एक ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो वो कुछ इस रूप में आएगा। तो कॉस जो है वो कैसा होता है, इस तरह से कम होता है अगर हम बात करें कोणों की जो कि शून्य और नब्बे के बीच में है। तो चलिए आइए एक बार उसके भी मान देख लेते हैं।
तो अगर हम ये देखें कि हमारे पास जो कॉस है, उसका हम 30 डिग्री का अनुपात निकालें, कॉस 30 डिग्री निकालें तो वो कितना आता है हमारे पास? वो आता है रूट थ्री बाई टू। अगर हम कॉस 45 की बात करें तो वो साइन 45 के बराबर ही होता है, रूट टू अपॉन टू। और अगर आप बात करें कि कॉस 60 कितना होगा तो वो हो जाता है आधा। तो आप देख रहे हैं कि पहले रूट थ्री बाई टू था और फिर आपको रूट टू बाई टू मिला, तो विपरीत चल रहा है। जैसे साइन का जो मान है वो बढ़ रहा था थीटा के साथ में, यहाँ पे आपका जो कॉस है उसका मान कम हो रहा है थीटा के साथ में, अगर हम जीरो से लेके नाइन्टी के बीच में जो न्यून कोण है उनकी बात करें। इसके बाद में हम ये भी देख सकते हैं कि क्योंकि हमने यहाँ पे देखा कि tan जो है वो साइन और कॉस जो भी हमारे लिए किसी कोण के लिए आ रहे हैं उसका अनुपात है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हम tan के भी मान निकाल सकते हैं। तो अगर आप tan थर्टी निकालना चाहो तो हाफ बटा रूट थ्री बाई टू हो जाएगा और ये वन बटा रूट थ्री आपके पास आ जाएगा। इसी प्रकार से आप tan zero, tan ninety, tan forty five, tan sixty सबकी वैल्यू निकाल सकते हैं। तो अभी हमने क्या देखा कि अगर हमारे पास कोई एक समकोण त्रिभुज है तो हम उसको त्रिकोणमिति की मदद से कैसे हल करते हैं और त्रिकोणमिति अनुपात का क्या आशय होता है, और अगर हमें एक न्यून कोण और एक भुजा दी गई हो तो हम बाकी सारे यहाँ पे जो कोण हैं और भुजाएं हैं उनका मान कैसे ज्ञात करेंगे, और अगर हमें दो भुजाएं दी गई हैं तो भी हम सारे कोण और सारी भुजाओं का मान कैसे ज्ञात करेंगे। इसके बाद हमारे पास कुछ प्रश्न आते हैं जो कि सर्वसमिकाओं पे आधारित। तो सर्वसमिका का क्या आशय हुआ कि आपके पास क्वेश्चन दिया जाएगा, प्रश्न दिया जाएगा जहां पे आपको कोई एक सर्वसमिका दे दी जाएगी जो कि त्रिकोणमिति के अनुपातों पे आधारित होगी और आपको उसे सिद्ध करना होगा। तो इसके लिए आपको कुछ बातें यहाँ पे विशेष रूप से ध्यान रखनी है, वो ये कि अगर आप किसी भी कोण का टैन ले रहे हैं तो वो साइन और कॉस के अनुपात के बराबर होगा। अगर आप कॉट की बात कर रहे हैं तो वो टैन का जो है वो व्युत्क्रम होता है, तो इसलिए वो कॉस और साइन के अनुपात के बराबर होगा। अगर आप कॉसेक की बात करेंगे तो वो साइन का व्युत्क्रम होता है एक कोण के लिए, न्यून कोण के लिए, और अगर आप सेक की बात करेंगे तो वो कॉस का जो है वो व्युत्क्रम होता है। इसके बाद हमारे पास क्योंकि पाइथागोरस थ्योरम है जिससे हम ये कह सकते हैं कि कर्ण की लंबाई का वर्ग बाकी दोनों भुजाओं की वर्ग के योगफल के बराबर है, इसलिए हमारे पास जब हम उसका इस्तेमाल करते हैं और अनुपातों में उसको रखते हैं तो हमारे पास पहली एक यहाँ पे सर्वसमिका आ जाती है जिसके अनुसार साइन स्क्वायर एक्स और कॉस स्क्वायर एक्स का जो फल आएगा, योगफल आएगा, वो एक है और यहाँ पे जो x है वो क्या है? नयून कोण, एक ही नयून कोण दोनों में हम ले रहे हैं। इसी प्रकार से अगर हम किसी एक नयून कोण के लिए ये कहें कि one plus tan square x कितना होगा तो हमेशा ही ये सेक स्क्वायर एक्स के बराबर होगा। और तीसरी सर्वसमिका हमारे पास है कि अगर one plus cot square x की बात की जाए तो वो कॉसेक स्क्वायर एक्स के बराबर होगा। कॉसेक जो कि व्युत्क्रम है साइन का तो उसके स्क्वायर एक्स के बराबर होगा। देखिए, वैसे तो अगर आप बात करें कि त्रिकोणमिति की जो सर्वसमिकाएँ हैं, उन पे जो प्रश्न है वो हम कैसे हल करें तो मैं आपको कोई ऐसा चरण पद चरण कोई तरीका नहीं बता सकती, बट मैं आपको ये बताऊँगी कि तीन विधियाँ जो हैं वो आप ध्यान रखें। पहला कि कहाँ कहाँ पे विभाजन जो है वो हो सकता है और क्या विभाजन हमें मदद करेगा, जो बाईं तरफ़ दी गई अभिव्यक्ति है उसको दाईं तरफ़ दी गई अभिव्यक्ति के बराबर करने में। दूसरा है जहाँ पर भी आपके लिए पॉसिबल हो वहाँ पे मेल करा दें। अगर आपको एक से दो से ज़्यादा टर्म्स मिल रहे हैं और कहीं पर कुछ आपको ये सर्वसमिका या फिर ये अनुपात इस्तेमाल होते नज़र आए तो आप मेल करा दें। तीसरा है कि आप हर चरण में ये कोशिश करें कि आपके पास जो भी अभिव्यक्ति है वो सरल बने। और मुझे आशा है कि अगर आप इन तीनों का ही प्रयोग करेंगे तो आपको जो है मदद मिलती जाएगी। और सबसे ज़रूरी बात तो ये कि आपके पास जो भी सर्वसमिका यहाँ पे सिद्ध करने को दी गई है, उस पे आप इस वाले जो अभिव्यक्ति है उसका हल करेंगे, उसे सरल बनाएँगे। आप हर चरण पे ये देखते रहें कि आपको बाईं तरफ़ या दाईं तरफ़ जो भी मिल रहा है, क्या आप उसके करीब जा रहे हैं। और प्रश्न इस तरह से आपको हल करना चाहिए कि हर चरण पर चरण आप इसके निकटतम होते जाएँ। और बाकी आप अगर जितने ज़्यादा प्रश्न हल करेंगे, उतना ज़्यादा अच्छे से आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा और फिर आप कोई भी प्रश्न परीक्षा में भी हल कर पाएँगे। तो मुझे आशा है कि त्रिकोणमिति के परिचय से जुड़े हुए जो भी मैंने कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे बताए, आपको अच्छे से समझ आए होंगे और इसके बाद हम कुछ प्रश्न हल करेंगे इन्हीं कॉन्सेप्ट पे बेस्ड।